आज की रेसिपी है गाँव में बनाए जाने वाली स्पेशल Gujiya और साथ में देखेंगे बिना मोल्ड हाथों से Gujiya बनाने का आसान सा तरीका। Gujiya का स्टफिंग अलग अलग तरह से बनाया जाता है, आज हम बनाएंगे मैदे से। फ्रेंड्स, इस तरह हाथों से Gujiya बना के ज़रूर देखना। रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे एक कप सूजी ली है, उसमें दो बड़े चम्मच डाल दूंगी घी को गर्म करके और एक पिंच नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको Gujiya घी में तलना है तो घी का मोयन डालिए और तेल में तलना है तो तेल का मोयन ही डालिए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डाल के इसका डो तैयार कर लेंगे। सूजी का आटा गूँथ रहे हैं इसलिए थोड़ा सॉफ्ट ही गूँथेंगे और इसको कवर करके दो घंटे के लिए रख देंगे। यहाँ पर मैंने लिया है दो कप मैदा। एक कढ़ाई में डाल दूंगी दो बड़े चम्मच घी। घी गर्म होने के बाद इसमें ऐड कर देंगे मैदा। दो कप मैदे में दो चम्मच घी भरपूर हो जाता है और ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। मैदे को लो फ्लेम पे लाइट ब्राउन होने तक भुनेंगे। मैदे को सिर्फ मैदे का कच्चापन निकलने तक ही भुनना है। ध्यान रहे मैदे को लो फ्लेम पर लाइट ब्राउन होने तक भुनेंगे। मैदा भुन चुका है, गैस को कर देंगे बंद और मैदे को होने देंगे ठंडा। मैदा ठंडा होने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक कप शुगर पाउडर और दो बड़े चम्मच इलायची का पाउडर। इलायची के पाउडर से इसमें टेस्ट बहुत बढ़िया आती है और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। आप देख सकते हैं Gujiya का स्टफिंग तैयार है। सूजी को भिगा के दो घंटे हो चुके हैं। अब सूजी को हाथों से अच्छे से मैश कर लेंगे। जितना ज़्यादा हम सूजी को मैश करेंगे हमारी Gujiya उतनी ज़्यादा सफ़ेद बनेंगी। इस तरह सूजी को अच्छे से मैश कर लेंगे। सूजी को दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। अब एक भाग लेके इसका लोई बना लेंगे और अब इसका चकलोटे पे इस तरह रोल बना लेंगे। अब इसको सेम भाग में कट करके इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। आपको जिस साइज़ की Gujiya बनानी है उस साइज़ के हिसाब से आप लोई बना लीजिए। इसमें से एक लोई लेके इसकी बेल लेंगे पूरी। पूरी को बीच में से पतला बेलना पड़ता है और साइड के किनारे थोड़ी जाड़ी रखना पड़ता है। पूरी को बेलने के बाद लगेज Gujiya नहीं बनाना चाहिए। मैंने यहाँ आठ दस पूड़ी बेल के दस मिनट सुखा लिया है। अब इसमें से लेंगे एक पूरी हाथ पे इस तरह और पूरी के ऊपर डाल देंगे दो बड़े चम्मच मैदे का स्टफिंग और फिर चम्मच से इसको इस तरह प्रेस करते हुए बीच में एडजस्ट कर लेंगे और साइड की किनारे खुली रखेंगे। अब पूरी के सभी साइड के किनारों पर उंगली से इस तरह पानी लगाएंगे। पानी लगाने से किनारे आसानी से एक दूसरे को चिपक जाती है। अब नीचे के साइड से दो उंगली से इस तरह प्रेस करेंगे और एक उंगली को इस तरह बीच में रखेंगे ताकि स्टफिंग बाहर किनारों को ना लगे।
इसी तरह उंगलियों से प्रेस करते हुए हम Gujiya को दूसरे साइड तक पैक कर लेंगे। आप देख सकते हैं Gujiya आसानी से तैयार हो गई है।
अब सब तरफ अच्छे से एक बार और प्रेस करके Gujiya पैक कर लेंगे।
Gujiya अच्छे से पैक हो चुकी है। अब Gujiya के किनारों पर निकालेंगे डिजाइन। इस तरह एक किनारे पे प्रेस कर लेंगे और इसको पलट के फिर से प्रेस करेंगे। इसी तरह इसको थोड़ा दोनों उंगलियों में भाग प्रेस करते जाएंगे और इसको पलट के फिर से प्रेस करते जाएंगे। ये थोड़ा पास-पास में करना पड़ता है। हम इसको जितना पास-पास में प्रेस करके पलटेंगे इसकी डिजाइन उतनी ज़्यादा सुंदर आएंगी। Gujiya के किनारों पर इस तरह डिजाइन निकालने को मुरड़ कहा जाता है। बस दो उंगली से थोड़ा भाग दबाना है और इसको पलट के फिर से दबाना है। वाह, बढ़िया, हमारे Gujiya पे अच्छे से मुरड़ की डिजाइन बन चुकी है। आपको और एक Gujiya बना के दिखाती हूँ। बस एक पूरी लेंगे और उसी तरह दो चम्मच इसमें डाल देंगे स्टफिंग और इसको प्रेस करके एडजस्ट कर लेंगे। पूरी के किनारों पे पानी लगा लेंगे और दो उंगली से इस तरह प्रेस करते जाएंगे और एक उंगली से स्टफिंग को अंदर दबाते जाएंगे। आप देख सकते हैं हमारी Gujiya तैयार है। अब हाथों से और एक बार इसको प्रेस कर लेंगे और अब इस पे डालेंगे मुरड़ की डिज़ाइन। उसी तरह इसका थोड़ा सा भाग प्रेस करके बाहर निकालेंगे और उसको पलट के फिर से बाहर निकालेंगे, फिर से पलटेंगे। इसी तरह प्रेस करते हुए Gujiya के दूसरे साइड तक हम डिजाइन बना लेंगे। फ्रेंड्स, ये दिवाली पे आप ज़रूर ट्राई करना और आपकी एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर भी ज़रूर करना। वाह, आप देख सकते हैं Gujiya तैयार है। इसी तरह सभी Gujiya बना के मैंने यहाँ पे एक कॉटन के कपड़े पे रख ली है और ऊपर से कॉटन के कपड़े से इसको ढक के दो तीन घंटे के लिए सूखने देंगे, उसके बाद ही तलेंगे।
फ्रेंड्स, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले नए नए रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेंगी।
दो घंटे हो चुके हैं, Gujiya सूख चुकी है। अब हम इसको तल लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में घी गरम होने को रख दिया था। घी गरम हो चुका है, गैस की फ्लेम कर लेंगे लो और इसमें डाल देंगे Gujiya. गुजियों को लो फ्लेम पे ही तलना पड़ता है। लो फ्लेम पर तलने से Gujiya का कलर सफ़ेद आता है। आप आपके हिसाब से तेल या घी दोनों में भी Gujiya तल सकते हैं।
Gujiya दोनों साइड से फ्राई हो चुकी है, अब इसको निकाल लेंगे।
वाह, बढ़िया कलर आया है। हमारी Gujiya रेडी है। तो फ्रेंड्स, आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी करना और आपके दोस्तों के साथ शेयर भी करना। Thanks for watching my video.